आप सब्सक्राइब करें इस चैनल को और दबाएं बेल आइकन ताकि पाएं फ्री अपडेट सबसे पहले।
हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमन शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूँ JSSC ZONE में। आज के वीडियो में हम पचास सामान्य विज्ञान के क्वेश्चंस को डील करेंगे जो railway, S S C, L D C exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको बस अपने जीवन के बहुमूल्य समय से पाँच से दस मिनट निकाल कर ये वीडियोस रोज फॉलो करने हैं। ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले चैनल को ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
पृथ्वी के लिए पलायन वेग का मान होता है ग्यारह पॉइंट दो किलोमीटर पर सेकंड, जिसे कि हम एस्केप वेलोसिटी बोलते हैं। सूर्य के लिए पलायन वेग का मान होता है बयालीस किलोमीटर पर सेकंड। चंद्रमा के लिए पलायन वेग का मान होता है दो पॉइंट तीन सात किलोमीटर पर सेकंड। पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है। वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है बैरोमीटर से। बैरोमीटर का पाठ्यांक जब धीरे धीरे नीचे गिरता है तो वर्षा होने की संभावना होती है। बर्फ के दो टुकड़े को आपस में दबाने पर टुकड़े आपस में चिपक जाते हैं क्योंकि दाब अधिक होने से बर्फ का गलनांक घट जाता है। शुद्ध जल का घनत्व होता है एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, घनत्व मतलब डेंसिटी। बर्फ का घनत्व होता है zero point nine gram per centimetre cube. द्रव का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है, पृष्ठ तनाव अर्थात सरफेस टेंशन। द्रव का घनत्व बढ़ने पर कोशिका नली में द्रव कम चढ़ता है। ताप बढ़ने पर द्रव की श्यानता घट जाती है। श्यानता का मतलब होता है विस्कोसिटी। ताप बढ़ने पर गैस की श्यानता बढ़ती है। आंधी आने पर छप्पर का उड़ना किस सिद्धांत पर आधारित है? बर्नौली के सिद्धांत पर। यंग प्रत्यास्था गुणांक का एस आई मात्रक है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, जिसे कि हम कहते हैं यंग्स मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी। झूला झूलते हुए कोई व्यक्ति झूले पर खड़ा हो जाता है तो उसका आवर्तकाल बढ़ जाएगा। यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठे तो उसका आवर्तकाल अपरिवर्तित रहेगा। वायु में ध्वनि तरंगें होती है अनुदैर्ध्य, जिसे कि हम कहते हैं लॉन्गिट्यूडनल। ध्वनि का वेग सबसे ज्यादा होता है इस्पात में। पराश्रव्य तरंगे की आवृत्ति होती है बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक। अवश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज से कम। ध्वनि का वेग सबसे कम होता है गैस में। एक किलो कैलोरी ऊष्मा का मान होता है four point two into ten to the power two joule. कमरे का सामान्य ताप होता है सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड या अस्सी पॉइंट छह डिग्री फ़ारेनहाइट। विशिष्ट ऊष्मा का एस आई मात्रक होता है जूल पर केजी पर केल्विन और विशिष्ट ऊष्मा को बोलते हैं स्पेसिफिक हीट। गुप्त ऊष्मा का एस आई मात्रक होता है जूल पर पर केजी।
केल्विन तापमापी में बर्फ का गलनांक होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन। झरने में जब जल ऊंचाई से गिरता है तो उसका ताप बढ़ जाता है। विद्युत केतली में पानी किस कारण गर्म होता है? संवहन के कारण, जिसे कि हम कन्वेक्शन कहते हैं। बोलोमीटर एक यंत्र है जो मापता है उष्मीय विकिरण, जिसे कि हम थर्मल रेडिएशन कहते हैं। किसी ठोस पदार्थ के बिना द्रव में बदले सीधा वाष्प अवस्था में परिवर्तन होने को क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन, जिसे कि हम सब्लिमेशन कहते हैं। सब्लिमेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें कि सॉलिड डायरेक्ट गैस और गैस डायरेक्ट सॉलिड में कन्वर्ट होता है। जैसे कि इसका एग्जाम्पल हम कह सकते हैं कंफर, नेप्थलीन, ये सब इसका एग्जाम्पल हो सकता है। जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ उष्मा पाकर द्रव में परिवर्तित हो जाता है वह कहलाता है उसका मेल्टिंग पॉइंट, जिसे कि हम गलनांक कहते हैं। जिस ताप पर कोई द्रव उष्मा पाकर वाष्प में बदल जाता है उसे कहते हैं उसका बॉइलिंग पॉइंट, जिसे कि हम क्वथनांक कहते हैं। द्रव से वाष्प पदार्थ में अवस्था परिवर्तन को कहते हैं वाष्पन। ठोस से द्रव में पदार्थ के अवस्था परिवर्तन को कहते हैं गलन। दाब पड़ने पर किसी वस्तु का क्वथनांक बढ़ेगा। तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनती क्योंकि वाष्पीकरण की दर तेज होती है। ठोस कपूर के कपूर वाष्प बनने की प्रक्रिया कहलाती है सब्लिमेशन, जिसे कि हम ऊर्ध्वपातन कहते हैं। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है एक समान तापमान बनाए रखना। प्रकाश तरंग किस प्रकार का तरंग है? अनुप्रस्थ तरंग, जिसे कि हम ट्रांसवर्स वेव कहते हैं। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया? हाइगेंस के द्वारा। प्रकाश एक प्रकार का विद्युत चुंबकीय तरंग है, यह सर्वप्रथम किसने कहा? मैक्सवेल ने। और विद्युत चुंबकीय तरंग का मतलब होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। किसने सर्वप्रथम यह दिखलाया कि प्रकाश तरंगों का विवर्तन होता है? ग्रोमाल्डी ने। प्रकाश विद्युत प्रभाव अर्थात फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का प्रतिपादन किसने किया? आइंस्टीन ने। प्रकाश का वेग सर्वप्रथम किसने ज्ञात किया? रूमर ने।
किस कारण वायुयान में बैठे यात्री के फाउंटेन पेन से स्याही रिस जाती है? वायुमंडलीय दाब में कमी के कारण। पानी में डूबी हुई सीधी छड़ किस कारण टेढ़ी दिखाई देती है? प्रकाश के अपवर्तन के कारण, मतलब रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट के कारण। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? आठ मिनट ट्वेंटी सेकेंड। किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है? बैगनी। तो फ्रेंड्स, आज से वीडियो के अंत में आपको एक प्यारी सी थॉट मिलेगी जिससे आप में थोड़ी पॉजिटिव वाइब तो जरूर आएगी। तो आज का थॉट ऑफ the day है winners never quit and quitters never win. मतलब जो भी कीजिए शिद्दत के साथ कीजिए और अंत तक कीजिए। किसी भी काम को बीच में तो बहुत कोई छोड़ सकते हैं, परंतु इसे अंत तक कंप्लीट बहुत कम लोग करते हैं। और जो हालात से ना घबराकर हार नहीं मानते हैं और निरंतर कोशिश करते रहते हैं और शिद्दत के साथ किसी काम को पूरा करते हैं, सफलता उन्हें अवश्य मिलती है।
ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक जरूर करें, इससे हमारा मनोबल बढ़ता है। जल्दी मिलती हूँ नए उत्साह नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद।